Hi everyone, this is Robin और एक बार फिर से हमारे इस प्लेटफॉर्म पे मैं आप सभी का welcome करता हूँ। पार्ट टू हमारा ये होगा ज्योमेट्री से। रेफरेंस हम अपना किरण पब्लिकेशन की बुक को लेंगे, पी वाई क्यूज़ के सारे क्वेश्चंस को हम अपने इन पार्ट्स में सॉल्व करेंगे। तो ज्योमेट्री का हमारे पार्ट टू होगा। This part will be presented by me Robin. तो स्टार्ट करेंगे। हमने अभी तक दस क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे, इसमें मैं पंद्रह क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगा। ध्यान से समझेंगे। बेसिकली हमारा ये वाला जो पार्ट है ये आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल पर बेस है। मैं बताऊंगा नहीं कि भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल पर है, बट मैं आपको यही बताता हूँ कि विदाउट थिंकिंग इन माइंड के क्या हमें आगे मिलने वाला है, क्वेश्चन को एकदम रिफ्रेशिंग वे में समझिए। क्वेश्चन आपके सामने है, आप भी अटेम्प्ट कीजिए। आपको दिया गया है ए बी सी क्या है, आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसके अंदर आपके A X B Y C Z आपके क्या हैं, ऑल्टीट्यूड्स हैं। Then the right set statement out of the four given responses is, तो मतलब जो आपके ऑल्टीट्यूड्स अंदर बनेंगे, ये आपका एक altitude I mean right angle triangle हो गया, ये आपका ए एक्स हो गया, अगर ये आपका ए है, ये आपका बी है और ये आपका सी है। उसके बाद ये आपका बी वाई हो गया और ये आपका सी जी हो गया, जो कि आपके ऑल्टीट्यूड्स हैं। तो देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात करी गई है और इक्विलेटरल ट्रायंगल के आपके ये ऑल्टीट्यूड्स हमेशा क्या होंगे, इक्वल ही होंगे। आप देखकर भी बता सकते हैं, आप इसको प्रूव भी कर सकते हैं, क्योंकि ऑल्टीट्यूड्स आपके क्या होते हैं, ऑल्टीट्यूड्स आपके होते हैं जो कि ऑपोजिट साइड पर क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। अब आपकी हर साइड इक्वल है, हर एंगल इक्वल है, तो ऑब्वियसली आप सेम चीज़ अगर हर कॉर्नर से कर रहे हैं तो हर वैल्यू आपकी इक्वल मिलने वाली है, जो कि आपको यहाँ से ये बताएगी कि आपका पहला आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका एबीसी क्या है, आपके पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और सीडी आपका एक इंटरनेट इंटरनल बाइसेक्टर है किसका, एंगल सी का। डीसी को आपने प्रोड्यूस किया है ई पर कि इस तरीके से कि एसी और सीई आपके बराबर हैं, आपको बताना है सी ए ई की वैल्यू। तो देखिए यहाँ पर हम ड्रॉ करते हैं, हमारा ये हो गया इक्विलेटरल ट्रायंगल ए बी और सी। आपने कहा है कि इसके अंदर आपका क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, सी डी आपका इंटरनेट इंटरनल बाइसेक्टर है। मैं सी डी आपका यहाँ से ड्रॉ करता हूँ, ये आपका सी डी हो गया। इसे मैंने बोला है इंटरनल बाइसेक्टर, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपके इसने इक्वली डिवाइड किए। उसके बाद डीसी को आपने प्रोड्यूस किया है आगे कहाँ तक, ई तक, और आपने कहा है कि भाई सीई और उसके बाद आपका ए सी ये आपके क्या है, इक्वल है, और ये आपका एक ट्रायंगल यहाँ से बन गया। अब आपसे पूछा गया है कि सी ए ई यानी कि ये वाला जो एंगल है ये आपको बताना है। तो देखिए पहले ए बी सी आपको पता था कि इक्वल ट्रायंगल था, यानी कि हर एंगल आपका कितना हो गया, सिक्सटी डिग्री। ये वाला जो एंगल है ये आपका डिवाइड कर दिया है, यानी कि ये आपका थर्टी हो गया। अब उसके बाद ये वाला जो एंगल होगा ये भी आपका थर्टी होगा। अब आप इस थर्टी को जैसे ही आपने देखा तो आप कहेंगे कि यार ये वाला ट्रायंगल जो कि है मेरे पास ए सी और ई, इसमें मेरे पास ए सी और सी ई ये मेरे पास इक्वल हैं, यानी कि ये वाला एंगल अगर मैं इसे एक्स मानता हूँ तो ये भी एंगल आपका एक्स ही होगा, क्योंकि इसकी दो भुजाएं आपने क्वेश्चन में दी गई हैं इक्वल हैं। अब देखिए ये वाला जो एंगल है आपका तीस, क्या ये आपका इसका एक्सटर्नल वाला एंगल नहीं है जो कि आपका एक्स और इस वाले वैल्यू एक्स के सम के इक्वल होगा, यानी कि टू एक्स की वैल्यू आपके पास आ गई थर्टी और एक्स की वैल्यू आपसे पूछी है, ये कितनी हो जाएगी आपकी पंद्रह डिग्री, यानी कि आपका यहाँ से हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ आंसर। तो देखिए आसान था, बस आपको ये समझना था कि इंटरनल बाइसेक्टर किया है, तीस ये हो जाएगा, अगर ये एक्सटर्नल हो जाएगा ए सी ई का तो उसके बाद ये वाले जो दो एंगल हैं जो कि आपने बता दिया है कि ये दोनों इक्वल हैं, ये तीस की वैल्यू इन दोनों की इक्वल एंगल के सम के इक्वल होगी, जो कि आपको टू एक्स की वैल्यू थर्टी के इक्वल देगा और एक्स की वैल्यू आपकी यहाँ से आ जाएगी फिफ्टीन, जो कि आपका एंगल था सी ए ई। नेक्स्ट है आपको बोला गया है जी क्या है आपका एक सेंट्रॉइड है इक्विलेटरल ट्रायंगल एबीसी का। ए बी की आपको वैल्यू दस दी गई है, आपको ए जी की वैल्यू बतानी है। तो देखिए इसमें ना अभी आपको समझाता हूँ, इसके बाद आप इस सब तरीके के सवालों को करने में ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, ठीक है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, हर भुजा आपको दस दे दी। सेंट्रॉइड क्या होता है? सेंट्रॉइड होता है आपका जो मीडियंस होते हैं उनका बाइसेक्टर पॉइंट, यानी कि अगर मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल के किसकी बात करता हूँ सेंट्रॉइड की, तो मैंने आपसे कहा कि ये हो गया आपका पॉइंट जी। अब देखिए कोई भी सेंट्रॉइड आपका किस रेशो में डिवाइड करता है, दो और एक के रेशो में डिवाइड करता है इस किसको, इस वैल्यू को, सेंट्रॉइड यानी कि जो आपका ये मीडियन जो आपने ड्रॉ किया है इसको मैंने थोड़ी देर के लिए बोल दिया डी। अब देखिए हर भुजा आपने बोली है दस है, तो मैं क्या इक्विलेटरल ट्रायंगल के अंदर का जो मीडियन है वो निकाल सकता हूँ, उसकी वैल्यू होती है आपकी root three by two of भुजा, यानी कि इंटू टेन। ये आपने किसकी वैल्यू निकाल ली, एडी की। अब देखिए एडी की वैल्यू आपने निकाल ली है, कितनी आ गई है ये आपकी फाइव रूट थ्री। अगर आपके पास एडी की वैल्यू है, क्या आप इसको दो पार्ट को नहीं पूछा गया है, यानी कि एजी की वैल्यू ही तो आपसे पूछी गई है, तो तीन पार्ट में दो पार्ट है किसका, एजी का, जिसे मैं कर दूंगा इस साइड एडी के मल्टीप्लिकेशन में, यानी कि फाइव रूट थ्री, यहाँ से आपका कितना हो जाएगा टेन अपॉन रूट थ्री। कहीं पर है नहीं है तो उसके सीधा सीधा दिख रहा है आपको, यहाँ आपका आप आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लीजिए या फिर कुछ भी मत कीजिए, सिंपली आपको ऑप्शन नंबर दो यहाँ से मिल जाएगा। The radius of the incircle of the equilateral triangle having each side कितना सिक्स सेंटीमीटर आपको बताना है। तो देखिए ये हो गया आपका रूट थ्री। अगर मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल के इन सर्कल की बात करता हूँ तो वो आपका क्या होता है, वो आपका भुजा जो कि छः है divided by two root three इसके इक्वल होता है क्या, इन रेडियस। बस ये आपको करना था, सीधा सीधा सिंप्लीफाई करेंगे, दो से तीन और तीन से आपका रूट थ्री, तो बचा आपका क्या कितना रूट थ्री, जो कि आपको यहाँ से ऑप्शन नंबर दो दे देगा।
If the three medians of a triangle are same then the triangle is, तो देखिए पहला ही हमने इस सेशन का जो कि इलेवेंथ क्वेश्चन था बुक का, हमने वो देखा था जिसमें मैंने आपसे पूछा था कि भाई जब आप तीन या तो परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लें या मीडियंस ड्रॉ कर लें, अगर वो सभी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के मीडियंस या फिर परपेंडिकुलर हैं तो वो आपके इक्वल आए थे। अब यहीं आपसे उल्टी चीज़ पूछ ली है कि भाई अगर आपके मीडियंस आप बोल दें इक्वल है तो वो ट्रायंगल कौन सा हो जाएगा, तो वो तभी होगा जब वो ट्रायंगल आपका होगा एक इक्विलेटरल ट्रायंगल, यानी कि आपकी यहाँ से ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है आपको पूछा गया है if in a triangle A B C, जो कि आपको दिखाया गया है फिगर में, ए बी आपका ए सी के इक्वल है, यानी ए बी और ए सी आपके इक्वल है। ए सी डी की वैल्यू आपको 120 दी है, एंगल ए की वैल्यू आपसे पूछी है, तो ये कितनी हो जाएगी आपकी 60 डिग्री। ज़्यादा आपको सोचना नहीं है। अब देखिए ये आपका 120 है, अब ये एंगल आपका क्या है, ये आपको बोला गया है कि भाई ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल है, तो आप बोलेंगे कि भाई ये वाला एंगल अगर एक्स है तो ये भी एक्स होगा, अगर ये 120 है तो ये 60 होगा, तो ऑब्वियसली ये भी 60 होगा। अब ये भी 60 है, ये भी 60 है, तो ये भी कितना होगा, 60 ही होगा, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर दो यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपको दिया गया है the side B C of a triangle A B C is extended to D. A C D की वैल्यू अगर आपको 120 दे दी जाती है और उसके बाद ए बी सी को बोला जाता है कि वो हाफ है सी ए बी का, तो ए बी सी की वैल्यू बता दीजिए, तो हमें ड्रॉ करना पड़ेगा। ये हमने ड्रॉ किया हमारा यहाँ पर बहुत ही अच्छा बनाया हुआ ट्राइंगल, तो ये हमारा ए बी सी ट्राइंगल हो गया। अब इसमें आपने इस वैल्यू को डी पर ड्रॉ किया, ए सी डी की वैल्यू आपको प्रोवाइडेड है कितनी, 120। ए बी सी के बारे में बोला गया है कि ए बी सी हाफ है सी ए बी का, यानी कि अगर मैं इसे दो एक्स बोल दूँ तो आपको ये वाली वैल्यू बोली गई है एक्स, आपको ए बी सी यानी कि एक्स की वैल्यू बतानी है। तो देखिए 120 क्या है आपका एक्सटर्नल वैल्यू है इस ट्रायंगल ए बी सी का, यानी कि टू एक्स और एक्स के सम के इक्वल होगा, यानी कि एक्स प्लस टू एक्स की वैल्यू आपको कितनी दी गई है 120। यहाँ से आप बोलेंगे कि भाई एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी 40, जो कि आपसे पूछी गई थी, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर दो यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। फॉर एन इक्विलेटरल ट्रायंगल जो रेशियो है इन रेडियस और एक्स रेडियस का वो कितना होता है, तो वो आपका सिंपली होता है वन रेशियो टू। ये चीज़ आपको याद रखनी है। इन रेडियस आपका क्या होता है, साइड अगर ट्रायंगल की एक्स है तो ये होता है आपका x upon two root three, और जो आपका ये तो आपका क्या हो गया इन रेडियस, और अगर आपका मैं कम रेडियस की बात करूंगा तो वो कितना होगा एक्स अपॉन रूट थ्री। तो ऑब्वियसली ये आपका इसका हाफ होता है, इन दोनों का रेशियो पूछा है, ये हो जाएगा कितना one ratio two. If the three angles of a triangle आपको दिए गए हैं तो ट्रायंगल क्या होगा, तो मैं एक बार सम करके देख लूंगा कि भी किस तरीके की वैल्यू आपका ये ट्रायंगल दे रहा है। तो x plus fifteen, six x upon five, two x plus upon three, तो मैं अगर यहाँ से एलसीएम ले लूँ और इसको मैं कैलकुलेट करने की कोशिश करूँ तो ये आपका लगभग कितना आ जाएगा सिक्स एक्स टू एक्स, ये आपका फिफ्टीन और ये आपका अट्ठाईस पंद्रह तैंतीस तैंतालीस, तैंतालीस एक्स आपका आ जाएगा। और उसके बाद ये आपका इधर जाएगा एक सौ अस्सी में से फिफ्टी वन माइनस करूँगा, सम इसका फिफ्टी वन ही आएगा ना, फिफ्टी वन माइनस करूँगा तो वन ट्वेंटी नाइन आएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी यहाँ से, एक्स की वैल्यू आपकी यहाँ से कितनी आ जाएगी फोर्टी थ्री, एक्स की वैल्यू अगर आपकी one twenty nine into fifteen भी तो होगा इसमें, इंटू एक डिवाइडेड में फिफ्टीन आएगा, तो ये आपका कितना हो जाएगा तीन पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी कि एक्स की वैल्यू आपने निकाली फोर्टी फाइव।
अब एक एक करके वैल्यू पुट कर लीजिए, कितना हो जाएगा सिक्सटी, यहाँ पर फोर्टी फाइव पुट कीजिए तो कितना हो जाएगा चौवन और छः, ये भी आपका साठ हो गया, तो ऑब्वियसली ये भी आपका साठ हो जाएगा, ये आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा। आपको कुल मिला के यहाँ पर एंगल कैलकुलेट करने थे, क्योंकि एंगल से ही आप ये पता कर सकते थे कि ये आपका ट्रायंगल किस तरीके का होगा। अब अपनी कैलकुलेशन में आपको थोड़ा तेज़ी दिखानी है और आपको आंसर यहाँ से मिल जाएगा। एबीसी आपके पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, एडी क्या है, परपेंडिकुलर है बीसी के ऊपर। ये वैल्यू बोली गई है किसके इक्वल होगी, तो याद रखेंगे स्टैंडर्ड रिजल्ट के रूप में कि ये होता है आपका फोर ए डी स्क्वायर के इक्वल। समझाने के लिए आपको बताता हूँ कि आपने बताया था कि ये क्या है आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगल एबीसी, ठीक है। आपने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, इसकी वैल्यू है डी पर और बीसी पर आपका ये परपेंडिकुलर है। अब आप हमेशा एक चीज़ याद रखेंगे कि अगर आपको ऐसा सिंपली उन्होंने बोल दिया है कि ये क्या है, तो एडी की वैल्यू मैंने आपसे बताया था कि कितनी होती है, ये होती है root three by two of side. Side आप कुछ भी ले लीजिए, इसे एक्स मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, इसकी वैल्यू आपकी किसके आ गई, एडी के इक्वल। अब देखिए ये सभी वैल्यू क्या है आपकी इक्वल है, यानी कि मैं अगर एडी की बात करूं, इसी तरीके से अगर मैं एक्स को निकालने की कोशिश करूंगा तो ये आपका कितना हो जाएगा two upon root three into A D. अब एक्स के स्क्वायर ये सभी वैल्यू क्या है आपकी, एक्स ही तो है, x square x square x square, बस आपको इनको तीन बार स्क्वायर करके ऐड करना है, तो चार upon three into A D. इसी तरीके से इसको तीन बार कर देंगे, तीन से तीन कट जाएगा, यानी कि फोर ए डी स्क्वायर आपका आ जाएगा, जो कि आपको यहाँ से थर्ड आंसर दे देगा। इसको याद रखेंगे, बार बार इन चीज़ों को हमें सॉल्व नहीं करना है, स्टैंडर्ड चीज़ें होती हैं, इनको याद रख लेंगे। The centroid of an equilateral triangle ABC कहाँ पर है, जी पर। ए बी की वैल्यू दस है, तो बता दीजिए कि आपका सेंट्रॉइड, I mean centroid दिया गया ना, तो ए जी की वैल्यू आपसे पूछी है, तो ए जी की देखिए वैल्यू क्या होगी, ये तो मैंने आपको बताया था, ये हो जाएगा आपका कितना ten root three by three. कैसे, मैंने बताया था कि भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल का आप क्या बता दीजिए, परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो होती है, परपेंडिकुलर की वैल्यू बता दीजिए, तो वो क्या होता है root three by two into side, जो कि आपके पास दस है। ये कितना आ गया आपके पास फाइव रूट थ्री। अब ए जी की वैल्यू जो होती है आपकी, ये वाली जो वैल्यू होती है ए जी, ये दो रेशो वन में काटता है, तो इसको बस दो बटे तीन करना होगा आपको। अगर आप ऐसा करेंगे तो कितना आ जाएगा, ten root three by three आ जाएगा। सीधा सीधा ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। Let A X is perpendicular on B C, equilateral triangle की साइड है B C. Sum of the perpendicular distances from the distances of the sides of A B C from any point inside a triangle क्या होता है, तो वो आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए ये भी एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ये हमेशा आपका इक्वल होगा किसके, ए एक्स के इक्वल। कैसे, मैं आपको समझाने के लिए बता देता हूँ। जैसे सपोज कीजिए ये आपका हो गया एक इक्विलेटरल ट्रायंगल, क्या, ए बी और सी। अब आपने बोला है कि भाई ए एक्स क्या है, परपेंडिकुलर है बी सी पर, तो ये आपका हो गया परपेंडिकुलर वैल्यू, ठीक है। ये आपने ए एक्स परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया। अब आप कहते हैं कि इस ट्रायंगल के अंदर कोई एक पॉइंट है, इस पॉइंट से आपने तीन परपेंडिकुलर ड्रॉ किए हैं तीनों साइड्स पर, ठीक है। ये आपका पहला परपेंडिकुलर, ये दूसरा और ये तीसरा। अब आप इनको कुछ भी मान लीजिए अपने हिसाब से, मैं इनको बोलता हूँ कि भाई आपका ये आपका एक्स हो गया था, ये आपका डी मान लीजिए, ये आपका ई एफ मान लीजिए, ये आपका ई मान लीजिए। अब देखिए हमेशा अगर मैं इनको ऐसे कनेक्ट करूँ, ये मैंने कनेक्ट किया इस तरीके से, क्या ये वाला एंगल, अगर मैं इसके वैल्यू को थोड़ी देर के लिए ओ मान लेता हूँ, A O B, B O C, A O C, इन तीनों ट्रायंगल का सम पूरे ट्रायंगल के एरिया के इक्वल होगा या नहीं होगा? और पूरे ट्रायंगल का एरिया क्या होगा? परपेंडिकुलर है, बेस है, तो उसके इक्वल होगा। यानी कि यहाँ पर आपको अगर इसको इक्वल रखना है, टोटल एरिया कितना हो जाएगा? B C into A X. अब किसके इक्वल होगा ये? हाफ ऑफ ये वाला परपेंडिकुलर यानी कि A B into O F, इसी तरीके से दूसरा वाला, ये सम हो रहा है आपस में, ठीक है। उसके बाद ये B C, B C into O D, और उसके बाद half of O E into A C, half half common ले लेंगे। उसके बाद ये सारी जो साइड्स हैं वो इक्वल हैं, इनको भी मैं काट दूंगा, इससे कट जाएंगी। अब ये ओ एफ, ओ डी और ए सी ये क्या है? परपेंडिकुलर डिस्टेंस है आपके अंदर लिए गए पॉइंट से, तो इन सभी का सम किसके इक्वल आ रहा है? ए एक्स के इक्वल आ रहा है। ये सारी वैल्यू बाकी कट गई थी, तो ये हमेशा आपका ए एक्स के इक्वल होंगे अगर आप किसी इक्वल ट्राइंगल के अंदर कोई पॉइंट लेकर वहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, तो उन परपेंडिकुलर्स का सम आपका हमेशा उस वैल्यू के इक्वल होगा जो कि आपने स्टार्टिंग में ए बी पर, I mean B C पर परपेंडिकुलर डाला था ए से A X. Let B, let G be the centroid of an equilateral triangle A B C. Perimeter है 24, आपको बताना है कि भाई लेंथ ऑफ ए जी क्या होगी। अगेन आसान सा क्वेश्चन है, आपका ऑप्शन नंबर 2 आसान यहाँ से मिल जाएगा। पेरीमीटर 24 है, साइड कितना हो गया 8। अब आपसे मैं कहूँगा कि भाई इसकी जो लेंथ है, I mean perpendicular है, वो कितना होगा, तो आप कहेंगे फिर से कि भाई root three by two into eight करना होता है, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास फोर रूट थ्री। अब इसका टू बाई थ्री आपको निकालना है। अब टू बाई थ्री निकालने के लिए एट हो गया डिवाइडेड बाई रूट थ्री, तो सीधा सीधा ऑप्शन नंबर 2 आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ओ क्या है आपका? ऑर्थो सेंटर है एबीसी का, बीओसी की वैल्यू 110 है, बीएसी की वैल्यू बता दीजिए। तो देखिए ऑर्थो सेंटर और उसके ऊपर वाला जो सेंटर होता है उनका सम 180 होता है। तो इस 110 में क्या ऐड करूं कि मेरा 180 बन जाए? ऑब्वियसली आपको 70 ऐड करना होगा। यही 70 वैल्यू आपकी क्या है? बीएसी, यानी कि ऑप्शन नंबर 2 होगा। समझा देता हूँ एक बार। ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, ये आपका सी हो गया, यहाँ पर आपका ये क्या है? ऑर्थो सेंटर। तो ये ऑर्थो सेंटर और इस वैल्यू का जो सम होता है वो आपका हमेशा 180 होता है, ठीक है। अब ये आपको दिया गया है क्या? बी ओ सी का वैल्यू 110, इसका value B O B A C का वैल्यू पूछा है, तो इसका 70 करना पड़ेगा सम 180 लाने के लिए। इसी वजह से मैंने ऑप्शन नंबर 2 मार्क किया। The altitude of an equilateral triangle of side two by three कितना होगा? तो ये होगा 1। आपको दिया क्या है? ऑल्टीट्यूड पूछा गया है। इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड कितनी है? टू रूट थ्री। तो ऑल्टीट्यूड क्या होता है आपका? Root three by two into side, वो कितना है? टू रूट थ्री आपको दिया गया है, कट गया सब, एक बचा जो कि आपको यहाँ से ऑप्शन नंबर 1 दे देगा। सो ये था आपका एक और पार्ट जो कि आपका हमारे इस किरण पब्लिकेशन के पी वाई क्यूज़ के सॉल्यूशन से रिलेटेड था। I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो please do like it, video को शेयर करें, SBSCRIBE करें। Telegram और Instagram के पेज को आप डिस्क्रिप्शन में जाके फॉलो कीजिए और Unacademy पर काफ़ी सारे बैचेज आपको मिल जाएंगे जो कि आपके C G L, C H S L, M T S, Steno सभी एग्जाम को टारगेट करते हैं। आपको अगर सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप SSCYT या फिर रॉबिन डॉट बी एस आर का कोड भी यूज़ कर सकते हैं, जहां पर आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपसे मिलता हूं, अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.